नमस्कार, आपके साथ मैं हूं विद्यानाथ झा। दिल्ली police ने नरेला से आम आदमी पार्टी के विधायक Sharad Chauhan को गिरफ्तार कर लिया है। Sharad Chauhan को सोनी सुसाइड मामले में police ने गिरफ्तार किया है। इसके अलावा police ने 6 और लोगों को भी गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि सोनी सुसाइड केस में दिल्ली police ने अब तक 8 लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए लोगों में इस केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को भी शामिल किया गया है। 19 जुलाई को आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता Soni Mishra ने जहर खाकर खुदकुशी कर ली थी। खुदकुशी करने से पहले सोनी ने आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता रमेश भारद्वाज पर छेड़छाड़ और परेशान करने का आरोप लगाया था। सोनी का आरोप था रमेश भारद्वाज उसे नरेला के एमएलए Sharad Chauhan का करीबी होने की धमकी देता था। हालांकि आम आदमी पार्टी हमेशा ही इस बात से इनकार करती रही है कि रमेश भारद्वाज का पार्टी से कोई संबंध है, लेकिन अब इस मामले में विधायक की गिरफ्तारी हुई है। जी मीडिया संवाददाता राजू राज हमारे साथ जुड़ गए। सीधे राजू का रुख करते हैं। राजू, किस आधार पर यह गिरफ्तारी हुई है एमएलए की?
देखिए, एमएलए की जो गिरफ्तारी हुई है Sharad Chauhan की, उनसे पूछताछ की गई और लगातार बुधवार को 8 से 9 घंटे तक लगातार पूछताछ की गई। और चूंकि इस बात का जो उन्होंने सुसाइड नोट लिखा था या मरने से पहले जो वीडियो बनाई गई थी, उसमें साफ तौर पर कहा था कि जब रमेश भारद्वाज उसके साथ जबरन शारीरिक संबंध बनाने के लिए जब दबाव डाल रहा था और इसकी शिकायत वो महिला आयोग से लेकर विधायक और सब लोगों के पास की थी, लेकिन कहीं कोई कार्रवाई नहीं की, जिसके बाद Soni Mishra ने खुदकुशी कर ली। अब इस पूरे मामले में चूंकि जानकारी विधायक को थी और विधायक ने कोई एक्शन नहीं लिया, और चूंकि जब क्राइम ब्रांच ने विधायक Sharad Chauhan से पूछताछ की तो उस दौरान उन्होंने भी एडमिट किया कि उसे इस बात की जानकारी थी। हालांकि रमेश भारद्वाज उनका करीबी है, इस बात से वो लगातार इनकार करते रहे, लेकिन जब पूरे क्राइम ब्रांच ने पूरे मामले की जांच की तो पाया गया कि इनको इस बात की जानकारी थी और इसी के चलते Sharad Chauhan को गिरफ्तार किया। उनके साथ कुल 7 लोगों को गिरफ्तार किया, जिसमें रजनीकांत का भी नाम सामने आया है, अमित नाम का एक शख्स है, उसे भी गिरफ्तार किया। इस पूरे मामले में जो पूर्व आईओ था नरेला थाने का, उसे भी गिरफ्तार किया गया है। तो पूरे मामले में अब टोटल 8 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और हो सकता है कि कुछ देर के बाद दिल्ली police इस पूरे मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और बताए कि किस आधार पर Sharad Chauhan की गिरफ्तारी हुई है।
लेकिन राजू राज, क्या अभी तक जो जांच हुई है उसमें यह बात सामने आई है कि एमएलए और रमेश भारद्वाज के जो संबंध हैं उसको लेकर कहीं ना कहीं पूरा जो मामला है वो इसके इर्द गिर्द घूमता है, यानी कि जो लड़की जिसकी मौत हुई है सोनी और रमेश भारद्वाज के संबंध के बारे में एमएलए को पूरी जानकारी थी?
देखिए, बिल्कुल इस बात की जानकारी थी Sharad Chauhan को, क्योंकि जब पूछताछ हुई थी बुधवार को, उस दिन Sharad Chauhan ने क्राइम ब्रांच के सामने इस बात को एडमिट किया था कि उसे इस बात की जानकारी थी, लेकिन Soni Mishra ऐसा कदम उठाएगी ये उनको थोड़ा सा इल्म नहीं था। हालांकि उनका कहना है कि रमेश भारद्वाज से बहुत अच्छे संबंध नहीं है, लेकिन आम आदमी पार्टी इस बात को लगातार इनकार कर रही है कि रमेश भारद्वाज का कोई पार्टी से लेना देना है, लेकिन जांच में इस बात की पुष्टि हुई है कि रमेश भारद्वाज का Sharad Chauhan के साथ करीबी रिश्ते हैं और इसी के आधार पर जानकारी होने के चलते उनकी गिरफ्तारी हुई है। उनके साथ साथ 7 और लोगों की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें रजनीकांत नाम का एक शख्स है, अमित नाम का शख्स है।
जी राजू राज, Sharad Chauhan की गिरफ्तारी हुई है, रमेश भारद्वाज के बारे में क्या जानकारी है?
इन तीनों का नाम देखिए, रमेश भारद्वाज को पहले ही, आज से 4 दिन पहले ही बुधवार को ही गिरफ्तार कर लिया था। वो police रिमांड पे थे, जिसके बाद आमने सामने बैठाकर पूछताछ हुई है, जिसके बाद ये पूरा Sharad Chauhan की गिरफ्तारी हो पाई है।
बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए आपका। राजू राज पूरी जानकारी दे रहे थे। तो Sharad Chauhan की गिरफ्तारी हुई है, आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, सोनी सुसाइड मामले में उनकी गिरफ्तारी हुई है और राजू राज बता रहे हैं कि इस पूरे मामले में लगातार पूछताछ हुई एमएलए से, उसके बाद police ने उन्हें गिरफ्तार किया है।